आज का हमारा टॉपिक है सूचक, जिसे हम indicator भी कहते हैं। आपको ध्यान होगा पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था, some materials like lemon, vinegar and tamarind have a sour taste. These material taste sour due to the presence of a chemical called acid. लेकिन क्या acid का पता लगाने के लिए हमें मटेरियल्स को टेस्ट ही करना पड़ेगा? क्या दूसरा कोई तरीका नहीं है? और हर एक चीज़ को टेस्ट करना क्या हमारे लिए डेंजरस नहीं हो सकता? तो इसलिए हम acid है या नहीं इसे पता लगाने के लिए केवल टेस्ट करेंगे तो that is not a good way. तो इसको टेस्ट करने के, चेक करने के और भी तरीके हैं। और कौन से तरीके हैं? Indicators की अभी हमने बात किया। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही अराइज होता है, what are indicators? Indicators क्या होते हैं, जिन्हें हम हिंदी में सूचक भी कहते हैं। तो देखिए, indicator and is a substance which shows different colour in an acidic and a basic medium. The colour of the indicator can help in identifying acid and base. Indicator एक इस तरह के पदार्थ होते हैं जो acid वाले मटेरियल्स के साथ जब कांटेक्ट में आते हैं तो वो अलग तरह का कलर शो करते हैं, और basic मीडियम के साथ आते हैं तो अलग तरह का कलर शो करते हैं। तो इस तरह से indicators की हेल्प से we can identify the acidic and basic nature of the object या मटेरियल। अब कितने तरह के indicators होते हैं? तो indicator देखिए दो तरह के मेनली होते हैं, natural indicators and synthetic indicators. तो बात करते हैं नेचुरल indicators की। Natural indicator is a type of indicator that can be found naturally. ये नेचुरली मिलते हैं and can determine whether the substance is an acidic substance और ए basic substance. अब देखिए नेचुरल indicator कौन-कौन से होते हैं? Red cabbage, turmeric, grape juice, turnip skin, curry powder, cherries, beetroot, onion, tomato etcetera. ये सब नेचुरल indicators हैं। इनकी मदद से हम बड़ी आसानी से पता लगा सकते हैं कि कोई मटेरियल acidic है या basic है बाय नेचर। अब देखिए जो एग्जाम्पल हम डिस्कस करने वाले हैं वो ये तीन हैं, लिटमस, टर्मरिक और China rose. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं लाइकन, जो कि लिटमस है, ए नेचुरल डाई। लाइकन वही है जो आपने पिछले वीडियो में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में भी सुना था, उसी से लिटमस तैयार किया जाता है। It is extracted from lichen and it has a purple colour in distilled water. Lichen से बनाया जाता है लिटमस और इसका नेचुरल कलर जो होता है वो पर्पल होता है। When added to an acidic solution, जब लिटमस को सोल्यूशन को acidic सॉल्यूशन में मिलाया जाता है तो उसका कलर हो जाता है रेड, और when added to basic solution it turns blue. और basic सॉल्यूशन में जब उसकी कुछ बूंदें मिलाई जाती हैं तो वो ब्लू में कन्वर्ट हो जाता है। इस तरह से लाइकन से लिटमस तैयार किया जाता है, जो कि एक नेचुरल indicator है। अब बात कर लेते हैं कि litmus can be used as an indicator in the form of a solution.
उसको सोल्यूशन के फॉर्म में भी तैयार करके रख लिया जाता है और उससे चेक किया जाता है कोई भी मटेरियल acidic है या basic है। In practice it is more common to use a paper strip that has been dipped in litmus solution and allowed to dry. क्या होता है, लिटमस सोल्यूशन में पेपर स्ट्रिप को डिप करके उसे भिगा लेते हैं और फिर सूखने देते हैं, और जब वो सूख जाता है तो उस पेपर स्ट्रिप को, जिसे कि लिटमस पेपर भी कहते हैं, आप यहाँ देख पा रहे होंगे लिटमस पेपर यूज किया जाता है acidic और basic nature चेक करने के लिए। लिटमस सोल्यूशन तो यूज किया ही जाता है, साथ में लिटमस पेपर भी यूज कर लिया जाता है। ये बहुत कॉमन तरीका है। यहाँ दो एक्टिविटी दी गई है जो आप घर पर भी करके देख सकते हैं। ये स्ट्रिप मार्केट में बहुत सस्ते दो चार रुपए में मिल जाती है, आप लेकर प्रैक्टिकल कर सकते हैं। Take some lemon juice in a petri dish and dip a strip of blue litmus paper in it. इस डिश को, इस बर्तन को पेट्री डिश कहते हैं। इसमें क्या करिए, थोड़ा सा पानी लेकर लेमन उसमें दो चार दस बूंदे डाल दीजिए और उसके बाद उसमें जब हम ब्लू लिटमस पेपर को इंटर कराते हैं, भिगोते हैं, तो हम देखते हैं कि वो लिटमस पेपर का कलर रेड में कन्वर्ट हो जाता है। तो इससे ये पता चलता है कि जो लेमन जूस है वो acidic nature का है। इसी तरह take some soap solution in a petri dish and dip a strip of red litmus paper. Paper मतलब इसमें जो है साबुन का घोल बना लीजिए थोड़ा सा और उसमें रेड लिटमस पेपर को डिप कीजिए, तो आप देखेंगे कि उसका कलर ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा, जिससे ये पता चलता है कि इसके अंदर जो सोल्यूशन है उसका नेचर basic है। इस तरह से ये पहला हमारा नेचुरल indicator रहा लिटमस सोल्यूशन, लिटमस। दूसरा हमारा नेचुरल सोल्यूशन है टर्मरिक। देखिए natural indicator turmeric, turmeric is of yellow colour, it is use to test the basic solution. देखिए क्या होता है, basic सोल्यूशन क्यों लिखा, क्योंकि टर्मरिक को यूज किया जाता है जब, तो जो acid होता है उसमें जब टर्मरिक डालते हैं तो वो जो कलर है वही कलर रहेगा, येलो का येलो, कलर चेंज नहीं होता। लेकिन अगर base वाले उसमें डालेंगे सोल्यूशन में टर्मरिक को, तो उसका कलर कन्वर्ट हो जाता है रेड में। अब आप एक चीज पर विचार करिएगा, have you ever noticed what happens when soap is rubbed on a turmeric stain on your handkerchief और शर्ट? जब आप खाना खाते हैं तो आपके शर्ट पर अगर सब्जी थोड़ा सा गिर जाए या दाल गिर गई या फिर आपके रुमाल में लग गया, तो उस पर जब साबुन का घोल पड़ता है या साबुन लगता है तो उसका कलर किस में कन्वर्ट हो जाता है? कमेंट करके बताइए ज़रा। और मैं तो बता ही दे रहा हूँ भाई, वो रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सोप होता है base, basic, और टर्मरिक उसमें है जो भी सब्जी या दाल है, तो टर्मरिक और सोप यानी base जब मिलते हैं तो उसका कलर कन्वर्ट हो जाता है रेड या पिंक में।
तीसरा हमारा नेचुरल indicator है, आप पहचान रहे होंगे ये कौन सा फ्लावर है। जी हाँ, that is China rose, hibiscus जिसे भी हम कहते हैं। China rose as indicator, use the coloured water as an indicator. Add 5 drops of the indicator to each of the solution. आप acidic सॉल्यूशन ले लीजिए और basic सॉल्यूशन ले लीजिए और उसमें इस China rose के 5-5 ड्रॉप डालिए। A solution of China rose turns green in a basic solution. जो basic सॉल्यूशन होगा, जब उसमें China rose की 5 बूंदें डालेंगे आप तो ये देखिए ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा। और जब हम acidic सॉल्यूशन में उसकी 5 बूंदें डालेंगे तो ये देखिए ब्राइट पिंक या मेजेंटा कलर में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये सब नेचुरल indicators थे, इनके थ्रू हम पता लगा लेते हैं कि दिया गया मटेरियल में acid है या नहीं है, base है, जो भी। अब बात करते हैं दूसरे तरह के indicators की, जिसे हम सिंथेटिक indicators भी कहते हैं। सिंथेटिक indicators क्या होते हैं? Synthetic indicators are indicators which are synthesized in the laboratory. इन्हें लेबोरेटरी में तैयार किया जाता है। Examples of synthetic indicators include phenolphthalein, methyl orange etcetera. अब इसमें हम बात करते हैं सबसे पहले फेनोप्थलीन, जो कि सिंथेटिक indicator है। Phenolphthalein is an acid base indicator which is colourless in acid solution. Acid solution में अगर हम फेनोप्थलीन की कुछ बूंदें डालेंगे तो वो कलरलेस रहेगा, कोई कलर में चेंज नहीं आएगा। इससे हमको पता चल जाएगा कि उस सॉल्यूशन में acid है। But turn pink to red as the solution becomes alkaline. और अगर आप एल्काइन यानी basic सॉल्यूशन में फेनोप्थलीन की 4-5 बूंदें डालते हैं तो उसका कलर पिंक कलर में कन्वर्ट हो जाएगा और जैसे जैसे फेनोप्थलीन की बूंदें बढ़ाते जाएंगे वो रेड कलर में कन्वर्ट होता जाएगा। आप लैब में ये सब प्रैक्टिकल करके। मिथाइल ऑरेंज भी एक तरह का सिंथेटिक indicator है। It is a synthetic indicator. The colour of methyl orange in a basic solution is yellow. अगर मिथाइल ऑरेंज की कुछ बूंदें basic सॉल्यूशन में, देखिए यहाँ NaOH लिखा है जो कि एक base है, basic सॉल्यूशन में इसकी कुछ बूंदें डालेंगे तो इसका कलर जो है कैसा हो जाएगा, येलो basic सॉल्यूशन में। Okay, and the colour of methyl orange is red in an acidic medium. HCl acidic solution है तो acid में जब हम मिथाइल ऑरेंज की कुछ बूंदें डालते हैं तो इसका जो कलर है वो रेड में कन्वर्ट हो जाता है। इस प्रकार जो ये indicators हैं इनकी मदद से हम बिना टेस्ट किए बड़ी आसानी से पता लगा लेते हैं कि दिया गया सॉल्यूशन acidic है या basic है। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपने कुछ नॉलेज अटेंड किया होगा। तो thank you for watching the video. Video अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा है, ताकि आपके इस कमेंट के आधार पर मैं आगे और भी नए-नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता रहूं। Thank you for watching the video.